दत्या के दिल में हैं दादा क्यूंकि दादा ने दी है दत्या के होनहार बच्चों को एक बड़ी सौगार मेडिकल कॉलेज खुल जाने से अब बच्चे दत्या में अपने घर पडिवार के साथ रहकर डॉक्टर बनने का सपना पूरा कर रहे हैं दत्या में MBBS कॉलेज खुलने की वज़े से में काफी फायते हुए वे दत्या में हमारे पास मेडिकल कॉलेज है तो हमें बहार जाके पढ़ाई करने की जरूरत नहीं हम यहीं अपने परिवार के साथ रहे कर कम घर्चे में पढ़ाई कर सकते हैं इसके लिए गौवर्मेंट और डॉक्टर नरुक्तर मिश्रा जी का बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहूंगी गुर्वत्ता पुन शिक्षा और उच्छ तरिय सुविधाएं मिलने से धतिया का मेडिकल कॉलेज अब पात साल में ही सफलता के कई आयाम गड़ चुका है में सबसे नंबरों से डिघरि प्राप्तीह का अच्छी सीनियर सच्छ पद की पढ़ा ही पड़ाई हिंदी में कर रहा है और अब हमारे Medical College को NMC की recognition भी मिल गई है, यह बहुत गर्द की बात है, इसके लिए मैं Narutam Mishra जी का धन्यवाद करना चाहूंगी हमें recently NMC के तबारा recognition मिला है, which is a proud moment for us, अब हम लोगों को admission के लिए जो बार बार permission लेनी पड़ती थी, वो नहीं लेनी पड़ेगी प्लस recognition certificates मिलेंगे सारे students को और doctors के, for which we are very thankful and मैं हमारी government और Dr. Narutam Mishra जी को धन्यवाद देना चाहती हूं, कि हुनोंने हमें NMC की recognition की recognition दिलवाई है, thank you so much sir प्रकृति की गोध में बसा दक्या Medical College, MP के सभी नए colleges में आज अपने एक नई पहचान बना रहा है MBBS और PG में सबसे ज्यादा सीटे हासिल करके, ये आज सारे नए Medical College में सबसे आगे निकल चुका है आर्थिक तंगी के कारण, बाहर जाकर ना पढ़ने वाले बच्चों के लिए, ये सुख सुखदा, डॉक्टर, नरुस्तम इश्राजी के द्वारा, हमें दतिया में ही उपलब्द करा दी गई है उसके लिए हम उनका तहे दिल से धन्यवाद करते है दादा के द्रड संकल और समर्पित प्रयासों से मिला मेडिकल कॉलेज, केवल स्वस्त दतिया ही नहीं, पूरे अंचल के बच्चों का भविश्य सुनहरा बनाने की भी कारेंटी है